सर जब पवन जी खिसारी जी शुरुवाती दोर में आपसे मिले तो इस्टार नहीं थे आप आपने उनको सजाया उनके गानों को इस तरह से बनाया कि वह आलमोस्ट टॉप गानों में शुमार हो गए लॉलीपॉप की बात कर लें सर लॉलीपॉप की कुछ कहानी जो आपके दिल और जिहन में वह अभी भी है कि वह जब आप मेकिंग कर रहे थे बना रहे थे म्यूजिक डाल रहे थे तो क्या-क्या चल रहे था क्योंकि उस समय बहुत ही नया नया था और आपके लिए भी काफी वह चेंज देखिए पॉप इसलिए जाना जाता है कि उसकी वज़ा से एक्चुली भूजपुरी एक प्लेटफॉर्म पे आ गया प्लेटफॉर्म मेरे कहने का मतलब है कि एक छेत्र की एक जिले की अभी यूपी भिहार को आप छोड़ दीजे मैं वैसे बात करता हूं कि लिसनर्स ने उसको एक छेत्रिय सोंग को उठाके एक नेशनल और इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म दिया उस गाने की सबसे बड़ी ही यूएसपी ये है गाने की नंबर वन और नंबर टू में मैं एडिशन करना चाहूंगा कि जब वो गाना बना रहे थे तो चलिए ठीक है यहां जैसा चल रहा थ भी चल रहा था बहुत भैतरीन किसम का चल रहा था उस गाने की बीट्स म्यूजिक मेलेडी और पवन जी की आवास तो आप बड़े अच्छे से जाहिरी है कि वह जो भी करेंगे अगर आप बात करते हैं कि वह स्टार नहीं थे तो देखिए कोई भी बंदा स्टार तो बनत का आपके लिए जी स्टैमिना था वो अभी तक वैसा ही है उससे बड़ा ही है तो उस चीज को मिलाते हुए पवन जी नहीं थे स्टार लेकिन मेहनत इतनी की वह स्टार बनके और आज भी सबसे बड़े ही स्टार है सब भाई अपनी जगा है लेकिन अगर आप बात करें तो combination of the thing right होना चीए हर जगा पर ना जैसे आप मान लेजिए अगर कोई अच्छी सी सब्जी बना रहे हैं उसमें कुछ भी कमती बढ़ती उपर नीचे होगा तो क्या जाएगा उसका मजा मिजा सब जाएगा तो music भी इसी तरीके से है और सबकी मेहनत सबसे पहले तो राइटर अगर मेरा बस चले अगर मुझे कोई आवार्ड शो करना हो या कुछ सबसे पहले किसी को गांप सर्क तना हो या सबसे पहले किसा को सबसे ज्यादा पाईमन दीनी सबसे बढ़ा समान देना हो तो मैं सबसे नंब रखूआ उन राईटर जो गाने का जननी होता है बेसिलिए थौट शेयर करता है उसके बाद चलिए उसको डिजाइन जिसरी के से किया जाता है मैं अपना नाम नहीं लोगा नहीं तो कॉंट्रवर्सी हो जागे कि बहुत बड़ा रोल है कि डिजाइन क्या करना है नंबर त्री जब राइट कॉम्मि प्रड़क्ट बढ़िया बनता है और पहले भी बने थे हमारे पैदा होने से भी पहले बने थे हमारे जाने के बाद भी बनते रहेंगे बस यह कॉम्मिनेशन करकर करना है सब चीजों के हिसाब से और लॉलीपोफ इसा हिस्ट्री सब लोग बात चाहते हैं उसके बार में सब्सक्राइब करने के लिए और गाना बनने के बाद रिलीज करने के बाद अभी तो यूट्यूब का डिजिटल जमाना आप एक सेकंड में सारी हिस्ट्री निकाल लेते हैं मैं बात कर रहा हूं सन 2008 की तो उस टाइम पे तो कुछ ऐसा था नहीं गाना करने के बाद मन में यही था कि यार जिससे काम करने का ओडर मिला है जिस वी क्लाइंट ने भूग किया उसके लिए बड़े अच्छे से काम करके दी जाना चला गया सब कुछ हो गया अक्चली सेलवे में दस गाने किया थे जिसमें पांच लॉलीबब पाली अलबम में निकले थे और पांच पता लगा कि यह गाना बहुत बजार में बिहार में बहुत जी ज़्यादा पसंद किया जा रहा है तो वेव कंपनी के तब श्रीमान स्वर्गी कुमार गौतम जी होते थे बस उनसे ऐसा प्यार हो गया कि बस उन्हें ने का कि भई साब हमारे साथ ही काम करो गया और कहीं सकते तो बस वो सिस्टम फिर ऐसा चालू हुआ उसके बाद लॉलीप आप आया फिर उसके बाद कल हुआ हमारा सिंगर कलू जिनको आप नाम से जानते हैं उनके बड़े सारे गाने सदी सनिया के गाने मिट्टू मार्चल के गाने अगर मैं बताओ तो हूग राजा जी कह ल बलुमा जी को ले लिजिए चालू कर जनिटर उसके बाद आप खेसारी लाल जी को ले लिजिए के सारी लाल जी का वो प्रजेक्ट करने में मुझे साथ महीने लग गया थे मैं इतना ज्यादा ओवर लोड़ीड हो गया था लॉलीपॉप के हीट होने के बाद आप पूछ प्रजेक्ट ना कि क्या इस गाने की विच में स्टोरी जी उसके बाद तो ऐसा सिस्टम हो गया था कि एक जब महने से कोई भी प्रोड़क्ट बनाते है न और जब आपको पता लगता है देखिए अभी तो क्या कि मीडिया और सिस्टम एकदम आप सूचना है आदान परदा दृट दृब के साथ तो तब था कि न्यूज आने में थूड़ा सा टाइम लगता सीडि बनता था कैसा लोगों और भीं जाता था लोग उसको पसंद करते थे कंपनि को ब्ल्यों उसे चल रहा करते सब और के 100 ऐसीं चल रहा है तो उसके अदुhesतब से सारी और डिजाइनि बांडिंग मनगी फिर एक ना क्या हुआ कि बिंग न आर्टिस्ट को की आर्टिस्ट का दिल होता है एक दम कोमल एक ना अलग किसम का जुड़ाव इस इंडस्ट्री के साथ हो गया कि यार अगर लोगों को यह चीज़ पसंद आ रही है तो क्यों ना बहतर से बहतरीन किया गय भैतर से बहतरीन करने के बाद वह दौर में उस सब चीजों में बहुत ही अच्छा था लेकिन इन सब चीजों के पीछ में एक कड़वी सच्चाई और भी है जो मैं चाहूंगा कि मैं बोलू सामने कैमरे के जिससे हमारे आने वाले लोगों को और जो कर रहे हैं और जो करें अगर संदेश जाता है वो कुछ सुधार करते हैं तो यह सिरफ अपनी मातरवाश्या भूजपरी के लिए बहुत यह अच्छा रहेगा मेरे साथ एक ट्रैजिक हिस्ट्री भी जूड़ी है इस चीज के लिए मैंने जब 2008 में भूजपरी काम करना शुरू किया तो मेरे को ब साड़े बारा हजार गाने बना दिये साड़े बारा हजार गाना बनाना अपस में रिकॉर्ड है मैंने सड़नली इस लाइन से भूजपरी से अपने आपको बैक आउट कर लिए